राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है कार्यक्रम संस्कृति क्या है। इस कार्यक्रम में प्रोफेसर सरोजिनी बिसारिया से संस्कृति के विभिन्न पक्षों पर बातचीत कर रहे हैं भगवान दास वधवा और अर्पिता। तो प्रस्तुत है कार्यक्रम संस्कृति क्या है।
राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत कार्यान्वयन यानी इम्प्लीमेंटेशन के अनेक कार्यक्रम निर्धारित किए गए हैं। उनमें से एक है भारतीय संस्कृति को शिक्षा के माध्यम से बच्चों तक पहुँचा सकना। यानी बच्चे शिक्षा ग्रहण करते समय संस्कृति को भी एक संस्कार के रूप में पा सकें। जैसा कि आप जानते हैं, इस समय बच्चे अपनी शिक्षा तो ग्रहण करते हैं, लेकिन वे एक सीमित संस्कृति में बंधे रहते हैं। वे ये नहीं जानते कि देश के दूसरे हिस्से में किस प्रकार की संस्कृति पनप रही है। सो इस प्रकार की हमारी शंकाओं का समाधान करने के लिए प्रोफेसर बिसारिया, आप हमें बताइए, शिक्षा के परिप्रेक्ष्य में संस्कृति है क्या चीज़?
जब हम शिक्षा और संस्कृति पर वाधवा साहब बात करना चाहते हैं तो हम एक चीज़ का विस्मरण कर बैठते हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म। वो क्या?
वो है मानवता, जो पशु जीवन से बिल्कुल भिन्न है।
अच्छा। हम्म
क्यों भिन्न है? क्योंकि पशु और मानव का बुनियादी फ़र्क है मानव के पास मस्तिष्क का होना।
हम्म।
हाथ पैर का होना तो पशुओं के पास भी है और अपने लिए तरह तरह के घोंसले और तरह तरह के निवास स्थान पशु भी बना लेते हैं।
ठीक। हम्म। हम्म
किंतु एक बुनियादी अंतर था पशु जीवन में और मानव जीवन में, वो था ये कि प्रकृति ने पशुओं को तो ये प्रदान किया कि अगर पशु पक्षी दोनों को कि अगर जाड़ा हो तो ज़्यादा पर उगा लेंगे, अगर गर्मी हो तो बहुत सारे बाल झड़ जाएँगे उनके, अक्सर देखा होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आ, मानव में ये क्षमता नहीं थी।
हम्म।
मस्तिष्क अवश्य है उसके पास, लेकिन एक चीज़ की कमी भी है जो पशु और पक्षियों से भिन्न है। उस कमी को पूरा करने के लिए मानव ने हमेशा अपनी बुद्धि का विनियोग किया और बुद्धि के विनियोग से उसने उन सब साधनों को और उपसाधनों को इकट्ठा किया जिससे कि प्रकृति प्रदत्त ये जो विषमता है इसको दूर कर सके।
हम्म। हम्म हम्म।
और निरंतर मानव मस्तिष्क की होड़ यही रही है कि विषमताओं को हम घटा सकें और सुविधाओं को बढ़ा सकें।
हम्म।
और एक तरफ तो हम क्या पाते हैं कि तरह तरह की सुविधाएँ मानव सभ्यताएँ एकत्रित करती रही हैं। दूसरी तरफ इन सभ्यता के साथ साथ एक और चीज़ पनपी है जो मानव स्मृति के आधार पर पनपती है।
ठीक।
मनुष्य के पास एक स्मृति का कक्ष है, जिस स्मृति में न केवल वो उन चीज़ों को डालता है जो उसने सुनी है, बल्कि जो कुछ भी वो काम करता है अपनी उंगलियों से, उसके भी संवाद मस्तिष्क में अंकित होते चले जाते हैं।
हम्म हम्म।
और इस तरह से वो संवाद जो अंकित होते चले जाते हैं धीरे धीरे इकट्ठे हो जाते हैं और इकट्ठे होने के बाद उनकी हस्तांतरित करण की प्रक्रिया भी प्रारंभ हो जाती है। मैं अपने अनुभव आपको बताती हूँ, आप अपने अनुभव दूसरों को बताते हैं और इस तरह से अनुभव पर आधारित एक संस्कृति का सृजन हुआ है पूरे विश्व में, जो मानव अनुभव मस्तिष्क की उपज के उपरांत प्राप्त होते हैं, उनसे तरह तरह की संस्कृतियाँ पल्लवित हुई जो तरह तरह की सभ्यताओं के ढांचे में रहीं।
बताइए। जी। हम्म हम्म।
अब प्रश्न ये उठता है कि सभ्यता एक शब्द है, संस्कृति दूसरा शब्द है।
जी। हम्म।
हमारे लिए सबसे मुश्किल काम ये हो जाता है कि हम इन दोनों शब्दों के जो अंतर हैं उनको समझ सकें।
हम्म हम्म। जी।
ये पर्यायवाची नहीं है।
हम्म हम्म।
अगर पर्यायवाची होते तो बहुत आसानी से हम ये कह सकते थे कि सभ्यता और संस्कृति एक ही बात है।
एक ही
ऐसा नहीं है, क्योंकि मनुष्य ने सभ्यताएँ भी देखी और संस्कृति भी समझी।
हम्म।
तो संस्कृति समझी या उसकी अनुभूति की और सभ्यताएँ देखी और उनको परखा और उनको बदला।
हम्म।
और इसको अगर हम समझ लें कि सभ्यता और संस्कृति का मूलभूत अंतर क्या है, जैसे मैं अक्सर कहा करती हूँ, नारियल होता है, नारियल के चारों तरफ एक कड़ा सा दायरा होता है, और उस कड़े से दायरे के अंदर कभी तो मीठा मीठा पानी होता है, कभी उसके अंदर हल्का सा पकने के बाद वही मीठा पानी थोड़ा सा मीठा कर्नल बन जाता है, और जब वो बिल्कुल पक जाता है तो वो सूख जाता है, ऊपर का जो ढांचा है वो गिर जाता है और आपको सूखा नारियल मिल जाता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
यही एक बहुत बड़ी उदाहरण है सभ्यता और संस्कृति के अंतर को स्पष्ट करने की। तो सभ्यता वो चीज़ें हैं जो एक आवरण है जिसमें संस्कृतियाँ पल्लवित होती हैं।
हम्म हम्म।
ये आवरण तरह तरह के हो सकते हैं। एक आवरण वो था जबकि बिल्कुल आदि मानव था, पेड़ पर रहता था।
हम्म।
उसका वो आवरण ये था कि वो पेड़ पर रहता था, जो कुछ उसको मिलता था वो खा लेता था और जो कुछ उसे जुड़ता था वो पहन लेता था, मालूम ही है।
हम्म हम्म।
और धीरे धीरे करके जब उसने अपनी उंगलियों का और विभिन्न प्रकार की सुविधाओं का इस्तेमाल करके अपने लिए तरह तरह की सभ्यताओं का निर्माण किया, अर्थात तरह तरह की सुविधाओं का निर्माण किया, उसके साथ साथ तरह तरह के विचार जो अलग अलग सुविधाओं और साधनों से जमा हुए, उनको इकट्ठा करके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को दिया, तो उसको हम धीरे धीरे जोड़कर सबको मिलाकर संस्कृति कहने लगे।
जी। हम्म।
ना, ये तो एक सैद्धांतिक दृष्टिकोण है जो मैंने आपके समक्ष स्पष्ट किया, पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता बढ़ता चला।
पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता चढ़
लेकिन जब हम ये कहते हैं कि संस्कृति को हमें शिक्षा से जोड़ना है, तो शिक्षा का अर्थ स्पष्ट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
जी। हम्म
यानी शिक्षा क्या है?
बिल्कुल।
एक शिक्षा तो ये है कि जो मैंने आपसे कह दिया, आपने आने वाली अगली पीढ़ी से कह दिया और उसने फिर अगले से कह दिया, जो मौखिक आधार पर चलती रही।
जी। हम्म हम्म।
हजारहा वर्ष तक विश्व में इस तरह की शिक्षा का कार्यक्रम चलता रहा है। लेकिन खासतौर से उन क्षेत्रों में, उन देशों में जिसमें से कि हमारा भी देश आता है, बहुत दिनों तक मौखिक दृष्टिकोण से शिक्षा की प्रक्रिया चलती रही। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि ये मौखिक प्रक्रिया कुछ, वही मैंने कहा कि जिसको कि हम बहुत आसानी से सभ्यता कहते हैं, उसके नए चरणों के विकास के द्वारा लेखबद्ध होने लगी, लिखी जाने लगी, अपने विचार लिखे जाने लगे, अपने शब्द लिखे जाने लगे, अपने कविताएँ लिखी जाने लगी, जो कि एक तरह से बहुत ही प्रयोगात्मक दृष्टिकोण व्यक्ति का स्पष्ट करती हैं, और भी बहुत सारे दार्शनिक और सामाजिक तथ्य लिखे जाने लगे।
जी। हम्म हम्म।
और इस तरह से लिख पढ़कर बहुत कुछ चीज़ें तैयार हो गईं एक सभ्यता के चरण में। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि सबसे बड़ा परिवर्तन शिक्षा और संस्कृति के मेल जोल में उस समय आया जब चीज़ें लिख पढ़कर तैयार कर दी गईं।
हम्म हम्म।
तब क्या हुआ कि इंसान अपने अनुभवों को एक मर्तबा लिख चुका, अब लिखने के बाद अगर उसको बदलना है तब वो लिखी हुई चीज़ें आगे बढ़ती चली जाएँगी, और अगर बदलना है तो जब तक उनको वापस न ले लिया जाए तब तक नई चीज़ों को प्रसारित करना कठिन होगा।
जी। जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और इस तरह से एक तरफ तो शिक्षा के लिए बांटने को लिखी हुई चीज़ें होने लगी और सिर्फ स्मृति पर आधारित नहीं रही, दूसरी तरफ स्मृति का जो बहुत बड़ा फ़ायदा होता था कि हम स्मृति को परिवर्तित कर लेते थे अपने नवीन अनुभवों के आधार पर, वो फिर कलुषित होने लगा।
हम्म। जी। हम्म।
और हर विश्व के देश में ये हुआ है, कोई हमारा देश उसके लिए कोई अनोखा देश नहीं है।
हम्म।
अर्थात कुछ चीज़ें जो लिख पढ़ ली गई उनको समझा गया कि ये तो सचमुच की चीज़ें हैं जिनको कि हमें हस्तांतरित करना है, और जो नहीं रही लिखी पढ़ी वो सभ्यता में से आ, किसी प्रकार से हटकर संस्कृति का भाग भी नहीं रही।
हम्म। हम्म।
अर्थात कुछ भूला कुछ याद रहा। तो ये जो एक दृष्टिकोण है, कुछ भूला कुछ याद रहा, ये आ, उस समय तक तो ठीक था जब स्मृति और विस्मृति का पूरा कंट्रोल था।
हम्म।
लेकिन जब स्मृति और विस्मृति के कंट्रोल के अलावा लिखित ग्रंथों का जब एक समूह बना तो इसमें बहुत बड़ा अंतर आ गया। और इसलिए शिक्षा जिसके आदि अर्थ ये हैं कि हम अपने अनुभवों को दूसरों से बांटें, साझेदारी में लें, नई पीढ़ी जाने के पिछले लोगों के अनुभव, अनुभूतियाँ, ज्ञान और विज्ञान क्या है, ये भी बदलने लगा।
हम्म। हम्म।
कैसे बदला कि अब तो इतना हिस्सा लिखा हुआ है, इस लिखे हुए को समझना है, अगर इसको ही समझते रहना है तो हम पीछे रह जाएँगे।
हम्म।
अनुभव सभ्यता के आधार पर बदलते चले जा रहे हैं, जैसे जैसे सभ्यता बदलेगी वैसे वैसे अनुभव के आधार बदलते चले जाएँगे।
हम्म।
कैसे कि जब हम पैदल चलते हैं तो हम कहते हैं कितने मील चले या कितने कोस चले, और जब हम हवाई जहाज़ में चलते हैं तो क्या कहते हैं, ये नहीं कहते कितने मील कोस चले, कितने घंटे की यात्रा हमने की, है ना।
ए, प्रोफेसर बिसारिया एक बात बताइए, इस शिक्षा नीति में जो संस्कृति की बात की गई है, संस्कृति की वह कौन सी बातें हैं जो हम बच्चों तक पहुँचा सकते हैं?
जी हाँ। हाँ। हाँ जी हाँ। देखिए, सबसे पहली आवश्यकता मेरे विचार से ये है कि हमारे शिक्षक ही ये समझें कि संस्कृति क्या है।
जी। जी।
मतलब जब तक हम ये नहीं समझ पाएँगे कि संस्कृति किसे कहते हैं और संस्कृति और सभ्यता का जो भेद मैं इतनी देर से स्पष्ट करने की कोशिश कर रही हूँ, इसको अंत हाँ जी हाँ।
हम्म। जी जी। ये हमारे साथ अर्पिता जी भी बैठी हैं, अभी इन्हीं से बात कर लेते हैं कि इनको कहाँ तक ये बात समझ में आई या इनको क्या जानना है इस विषय पर।
हाँ, ये बहुत सुंदर बात है।
जब हमारे जैसे जब हमारे विद्यालय में शिक्षा का ज़िक्र करा जाता है तो हम ज़्यादातर उसे किसी किसी विषय के साथ या मतलब जैसे हमारे हमारे हमारी शिक्षा का मतलब है हमारे सब्जेक्ट्स फिज़िक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ऐसे।
हाँ।
लेकिन संस्कृति क्या है ये तो आज तक कभी हमें बताया ही नहीं गया। जैसे उसके ऊपर कभी कुछ इतना ज़ोर नहीं दिया जाता। हम स्कूल आते हैं और मतलब ये गधों की तरह समझ लीजिए जैसे भी अपने होमवर्क के उसके नीचे बंधे हुए। और संस्कृति का तो इतना मतलब कुछ लिंक नहीं है उसका हमारी अपनी सभ्यता के साथ।
देखिए अर्पिता बेटे, एक बात छोटी सी समझिए।
इसका पूरे समाज से और पूरे राष्ट्र से और अंततोगत्वा पूरे विश्व से संबंध है। शिक्षा को अगर, जैसे मैंने कहा कि इतना लिखा हुआ है, इसको हस्तांतरित कर देना है, जिसको बैंकिंग फिलॉसफी ऑफ़ एजुकेशन कहते हैं कि हमारे पास इतना कुछ धन है, इतनी कुछ पूंजी है, इसको हमें उठाकर दूसरे लोगों को दे देना है।
जी।
अगर शिक्षा का ये दृष्टिकोण रहेगा तो जो आप कह रही हैं बिल्कुल सही है। कि हमको अपने विषयों की परिधि में बंधा रहना पड़ेगा और विषयों को उठाकर हमें एक जगह से दूसरी जगह दे देना है। मतलब शिक्षक जो है वो क्या कर रहा है कि उस पूंजी को उठाकर दूसरी पीढ़ी के सुपुर्द किए दे रहा है। उसमें कठिनाई सबसे बड़ी ये है कि दूसरी पीढ़ी को कोई अवसर नहीं है अपने अनुभवों, अपनी अनुभूतियों और अपने विचारों से उसमें एडजस्टमेंट्स परिवर्तन तो नहीं,
हम्म हम्म।
हम्म।
उसमें एडजस्टमेंट्स कर सकने का।
तो
और एडजस्टमेंट्स अनिवार्य हैं क्योंकि सभ्यता बदल रही है है ना? यानी जैसे मैंने कहा कि सभ्यता जैसे जैसे बदलेगी वैसे वैसे नारियल के अंदर जो चीज़ें हैं वो भी बदलेंगी। जैसे जैसे सभ्यता का रूप बदलता चला जाएगा वैसे जैसे संस्कृति दूसरी तरह की होती चलेगी और संस्कृति भी बदलती चलेगी। तो प्रश्न ये है कि सभ्यता, संस्कृति, शिक्षा, इन तीन शब्दों के विशिष्ट अर्थों को हम समझ लें।
जी।
तो आप क्या सोचती हैं, शिक्षा में संस्कृति को किस प्रकार उतारा उतारा जा सकता है?
शिक्षा में संस्कृति को उतारना आ, केवल एक आधार पर संभव है। जब शिक्षा सहयोगी ढंग से हो, जिसका अर्थ ये है कि कोई बैंक का मैनेजर नहीं है, शिक्षक जो है वो बैंक का मैनेजर नहीं है जिसके पास इतना ज्ञान है जितना ज्ञान उसको हस्तांतरित कर देना है।
हम्म।
ये जो बैंकिंग फिलॉसफी एजुकेशन की है, इसको जब तक हम नहीं छोड़ते और जब तक हम नहीं सोचते कि शिक्षा में शिक्षक, शिक्षार्थी और शिक्षा प्रसाधन या साधन या शिक्षा के लिए जो भी और पुस्तकें या अन्य चीज़ें हो सकती हैं, सामग्री इत्यादि, वो किस तरह से बराबर की साझेदारी में काम करेंगी, तब तक आ, संस्कृति तो छोड़ दीजिए, सभ्यता में भी परिवर्तन संभव नहीं है। या संस्कृति को ग्रहण करना तो मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है, सभ्यता को भी ग्रहण नहीं कर पाते। कैसे नहीं ग्रहण कर पाते कि एक गाँव का शिक्षक है जिसने हवाई जहाज़ किस तरह से ज़मीन से आकाश में उड़ता है इसको देखा नहीं है, है ना।
जी। हम्म।
एक बालक है उसी क्षेत्र में रहता हुआ जो कभी आया था, उसने देखा था कि किस तरह से टारमैक पे हवाई जहाज़ पहले दौड़ता है, उसके बाद ऊपर उड़ता है।
हम्म।
अब शिक्षक अगर ये कहे कि हवाई जहाज़ एक साथ ऊपर उड़ जाता है और विद्यार्थी का जो अपना अनुभव है उसका वो लाभ ना उठाए, तो शिक्षा बैंकिंग सिस्टम हो गया ना कि जितना ज्ञान हमारे पास था।
हम्म।
अब इसमें क्या हुआ कि जो आपका सांस्कृतिक तथ्य है वो तो खोया ही खोया, साथ साथ सभ्यता का तथ्य भी पीछे रह गया।
तो शिक्षा तभी जोड़ी जा सकती है जब शिक्षा में आदान प्रदान की प्रक्रिया को शामिल किया जाए। अर्थात जितने लोगों के जितने अनुभव हैं वो सब शिक्षा में समीकृत हों और उन अनुभवों को बांटा जाए।
हम्म
ये तभी संभव होगा कि जब सब लोगों के अनुभव सब लोग आपस में शेयर कर सकें। इसलिए सारे विश्व में तो ये पुकार थी ही थी। हमारे देश ने 1986 में जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई उसमें इस तथ्य को विशेष रूप से शामिल किया गया है कि संस्कृति और शिक्षा को जोड़ा जाए।
तो विद्यालयों में आप क्या सुझाव देंगे कि संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए हम विद्यार्थियों को क्या करना चाहिए?
विद्यालयों में संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक ये होगा कि सबसे पहले तो विद्यार्थी अपना परम कर्तव्य ये माने कि कोई बात उसे स्वीकार नहीं करनी है जब तक कि उसका मन, मस्तिष्क और हृदय उसे मानने को तैयार नहीं होता। अगर सारे बालकों में ये जिज्ञासा उत्पन्न हो जाए कि हम किसी की कही हुई बात को क्यों स्वीकार करें,
हम्म हम्म।
तो क्या ज़रूरी नहीं है कि पहले अध्यापकों को ही कुछ ऐसा सबक सिखाया जाए कि वो अपने विद्यार्थियों को अपनी संस्कृति के बारे में ज़्यादा परिचित करा सकें?
जब तक कि विद्यार्थियों को शिक्षक संस्कृति के बारे में परिचय ना कराएँ, बल्कि उनमें ये जिज्ञासा उत्पन्न करें कि अंततोगत्वा भारत की संस्कृति है क्या,
कि औरों की संस्कृति भी जाने वो।
हम्म।
भारत की संस्कृति क्या है।
हम्म।
मतलब जो बुनियादी प्रश्न है वो तो यह है कि भारत की संस्कृति क्या है।
जी।
ये बात बच्चों के सामने और शिक्षकों के सामने सवाल के रूप में पेश होनी चाहिए। भाई आप बताइए कि भारत की संस्कृति है क्या।
हम्म।
और जब ये कहा जाएगा कि भारत की संस्कृति क्या है तो लोगों के अलग-अलग प्रकार के विचार होंगे।
हम्म।
कोई कहेगा कि भारत की संस्कृति कथक नृत्य है, कोई कहेगा कि भारत की संस्कृति भरतनाट्यम है।
हम्म।
आप क्या कहेंगे?
भारत, मैं तो आ, भारत की संस्कृति एक सम्यक रूप में ही देखती रही हमेशा। और मैं ये कहती हूँ कि अलग-अलग पथ बतलाते हैं, सब अलग-अलग पथ दर्शाते भी हैं, है ना। हर संस्कृति का क्षेत्र है, कोई एक तरह का नृत्य बताता है, कोई दूसरी तरह का नृत्य बताता है, कोई तीसरी तरह का नृत्य बताता है, परंतु नृत्य के पीछे नाट्य और संगीत का जो ताल, दो चीज़ें विशेष रूप से मौजूद हैं, वो भारत की उस सभ्यता के परिचायक हैं जो भारत में सम्यकता लाती है।
हम्म
अर्थात आप उत्तर भारत से दक्षिण भारत तक, पूर्व से पश्चिम तक कहीं भी चले जाइए, आपको ताल रहित और नाट्य रहित नृत्य नहीं मिलेगा।
तो आप कहना चाहेंगे कि हमारी जो संस्कृति है वो क्या नाटकों या संगीत और नृत्यों से ही सीमित है?
मैं ये नहीं कह रही, मैं इसलिए कहना चाह रही थी कि ये सबसे ज़्यादा मनोरंजक लगता है, है ना।
लेकिन संस्कृति का सही मायने में क्या?
लेकिन संस्कृति का अर्थ, सही अर्थ तुमने सवाल बहुत सही पूछा है। संस्कृति का अर्थ है हमारे सारे अनुभव और सारी अनुभूतियाँ। अनुभवों को हम अनुभूति के रूप में प्रदर्शित करते हैं, चाहे तो वो ज्ञान के आधार पर हो, चाहे वो आ, आपका नृत्य के आधार पर हो, चाहे म्यूज़िक पर हो, चाहे आर्ट फॉर्म्स हो, चाहे छोटे से छोटी कला की चीज़ें निर्मित करना हो, चाहे वो वास्तुकला इतनी बड़ी है, उसके अलावा छोटे छोटे घड़े, मटके, बर्तन और तरह तरह की मूर्तियाँ और ये सब कुछ जो निर्मित हम लोग करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी ही चीज़ें जब अनुभूति के आधार पर होती हैं, एक्सपीरियंस के आधार पर होती हैं और जो भी इमोशन से ताल्लुक़ रखता है, तब इसको हम संस्कृति कह सकते हैं।
आप ये नहीं कहेंगे कि जो जैसे मानवीय मूल्य जो हैं, जो हमारे इतने बड़े-बड़े लोग जो हमारे पिछले युग में हुए हैं, जो हमारे लिए छोड़ गए हैं, क्या वो संस्कृति का एक अंश नहीं है?
वो पूरी सभ्यता और संस्कृति दोनों का ही अंश है। यानी यहाँ पर एक अंतर आता है, इसलिए मूल्यों की शिक्षा में और संस्कृति की शिक्षा में शिक्षा नीति ने अंतर किया है। वैल्यू एजुकेशन को फिर Culture एजुकेशन से अलग क्यों किया गया? कारण उसका स्पष्ट है कि वैल्यू एजुकेशन का अर्थ ये हुआ कि उन तमाम मूल्यों को शिक्षा से जोड़ा जाए जो मूल्य केवल एक क्षेत्र के लोगों के लिए नहीं बल्कि पूरे राष्ट्र और विश्व के हित में है, जिसे मानव मूल्य कहते हैं और जिस पर आप ध्यान आकर्षित कर रही हैं।
हम्म।
लेकिन जहाँ तक संस्कृति का प्रश्न है, उसके तथ्यों में मूल्यों का प्रभाव अवश्य होता है और वो मूल्य समयकालीन होते हैं, इसीलिए संस्कृति बदलती रहती है, सभ्यता बदलती रहती है।